नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम विवेक है और आप देख रहे हो Trading Therapy. दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं ईवी इंडस्ट्री के अंदर एक ऐसे स्टॉक्स के बारे में बताने वाला हूं जो आपको आने वाला वक्त में एक मल्टी बैगर रिटर्न आपको दे सकता है। एज we know that, आप लोग जानते होंगे कि ईवी इंडस्ट्री से रिलेटेड बहुत सारा स्टॉक्स है जो आज के डेट में बहुत तगड़ा रिटर्न दिया है। उसमें से एक एग्जाम्पल है आपका टाटा मोटर्स का। आज के डेट में टाटा मोटर्स का प्राइस आसमान छू रही है। दोस्तों आज के डेट में मैं बात करने वाला हूं ईवी स्टेशंस या ईवी चार्जिंग बनाने वाला कंपनी Servotech Power के बारे में। दोस्तों Servotech Power के बारे में बात करी जाए तो लगभग एक महीना के अंदर लगभग 25% का रिटर्न, वहीं पर एक साल में 343% का रिटर्न, अगर आप पाँच साल के देखोगे तो लगभग 36 से उनहत्तर परसेंट का रिटर्न यहाँ पर है। यह एक मल्टी बैगर रिटर्न है। अब एक सवाल यहाँ पर यह उठता है, क्या आने वाला वक्त में भी एक बढ़िया रिटर्न दे पाएगी? तो इसका तीन मेजर रीजन मैं आपको डिस्कस करूंगा और लास्ट में आपको बताऊंगा भी कि क्यों इस स्टॉक को लेना चाहिए। अगर आप इस स्टॉक का नाम देखकर सिर्फ आप जाकर कहीं सर्च कर रहे हो तो आपको फायदा नहीं मिलने वाला है, एक रीजन समझ लो और लास्ट तक इस वीडियो में बने रहो। दोस्तों सबसे पहला रीजन है आपका अडानी टोटल एनर्जी के साथ इनका कोलाबरेशन एग्रीमेंट, और इस एग्रीमेंट के अंदर बताई जा रही है कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेस के अंदर ईवी स्टेशंस प्रोवाइड करने का ये प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहे हैं। इसके अंदर यह बहुत सारा जो ईवी चार्जर है वो बनाएगी, साथ में आपका ये सप्लाई भी करेगी, यानी कि बहुत सारा वेंडर को सेल भी करेगी। इस प्रोजेक्ट के अंदर 2030 तक का टारगेट है कि 75,000 ईवी स्टेशंस पूरे भारत में लगाने का टारगेट है। दोस्तों यह प्रोजेक्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है और यह प्रोजेक्ट आने वाला वक्त में इस स्टॉक को बहुत ज़्यादा मदद करने वाली है। दोस्तों दूसरा सबसे बड़ा रीजन है बीपीसीएल के साथ एग्रीमेंट। इस एग्रीमेंट के तहत लगभग 1800 डीसी फास्ट ईवी चार्जर की बात करी जा रही है। यह जो बीपीसीएल है इसके अंदर लगभग अपने जितने भी पेट्रोल पंप है, पेट्रोल पंप के अंदर 1800 डीसी फास्ट चार्जिंग की स्थापित किया जाने का प्रोजेक्ट था। दोस्तों इससे सपोर्ट किसको मिलेगा? लाइक this, अगर आप मान लो कि कार चलाते हो वो भी ईवी इंजन वाला, तो वहां पर क्या होता है कि ईवी के साथ आप जाते हो तो आपके पास चार्जिंग का सबसे बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। तो बहुत सारे ऐसे पेट्रोल पंप है जहां पर यह स्थापित किया जा रहा है, जिससे और भी ईवी का इकोसिस्टम मजबूत होने वाला है। दोस्तों तीसरा सबसे बड़ा रीजन था आपका बीपीसीएल के साथ ही एक और एग्रीमेंट था जिसके अंदर आपका Servotech को एक बहुत बड़ी ऑर्डर मिली थी, जिसके अंदर छब्बीस सौ उनचास एसी ईवी आपका सप्लाई करने की बात करी जा रही थी। इसमें से लगभग 36% जो काम है ना कंप्लीट हो चुकी है, बाकी का जो काम है ना आपका मार्च 2024 तक ये कंप्लीट कर देने का प्रोजेक्ट है। दोस्तों ये सारी प्रोजेक्ट आपको Servotech को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करने वाली है। सवाल यहाँ पर यह उठता है कि क्या कंपनी फंडामेंटल भी स्ट्रांग है? हम इस चीज़ को भी देखने का कोशिश करेंगे और फिर हम लोग एक रिजल्ट पर जाएंगे कि क्या स्टॉक्स के अंदर भी हमें पोजीशंस बनाकर चलना चाहिए। दोस्तों अगर बावन वीक हाई की बात करा जाए तो 108 रुपया और लो लगभग 16 रुपया है। मार्केट कैप की बात करा जाए तो इक्कीस करोड़ के करीब आपका मार्केट कैप है। पी रेशियो हाई है क्योंकि रीजन यहाँ पर आपका अर्निंग पर शेयर है। अर्निंग पर शेयर अगर बढ़ा दिया जाए तो यहाँ पर आपका पी रेशियो आपका भी घट जाने वाला है। इसको बढ़ाने के लिए आपको इनको सबसे पहला चीज़ सेल्स ग्रोथ को और ज़्यादा बढ़ाना पड़ेगा, प्रॉफिट ग्रोथ को भी बढ़ाना पड़ेगा और अपने एक्सपेंस को भी कम करना पड़ेगा। लाइक this promoter holding इनका बढ़िया है, डिविडेंड देती है, इसका मतलब कंपनी प्रॉफिटेबल है। और अगर तरीके से बात किया जाए तो कुछ रिटर्न की बात हम लोग थोड़ा देर में करेंगे, लेकिन आप यहाँ पर देख सकते हो लगातार पी चार्ट बढ़ रही थी, लेकिन अभी के डेट में वापस कंसोलिडेट करने का कोशिश कर रही है। दोस्तों तीन साल का अगर आप रिपोर्ट देखने का कोशिश करोगे तो यहाँ पर 30 से 50 के बीच मार्केट में यह ट्रेड कर रही थी, तो ये इंपॉर्टेंट था, लेकिन धीरे धीरे इनको और अच्छा करना पड़ेगा यहाँ पर। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो सेल्स ग्रोथ कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही है, साथ में कंपनी यहाँ पर profit growth, return on equity, ROC में भी अच्छी परफॉर्म कर रही थी। ये कंपनी के लिए बेस्ट रिजल्ट है। यहाँ पर आप डेट टू इक्विटी रेशियो भी देख सकते हो, कंपनी के पास थोड़ा सा कर्ज है। दोस्तों अगर प्रमोटर होल्डिंग की बात करा जाए तो लगभग 60% है, लगातार कांस्टेंट है, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। पब्लिक के पास 35% से कम है, यह एक गुड न्यूज है क्योंकि अच्छी स्टॉक के अंदर एक क्वालिटीज देखते हैं। एफआईआई की बात करा जाए तो 4% है, एफआईआई के पास रिसर्च टीम बड़ी है और वो भी अगर इस स्टॉक के अंदर इन्वेस्टमेंट करके चल रही है तो कहीं ना कहीं उनको भविष्य उज्जवल दिख रहा है कहीं ना कहीं यहाँ पर। तो आप इस तरीके से इस मेंटालिटी के साथ भी अपना सोच सकते हो। प्रॉफिट लॉस इंपॉर्टेंट है। देखो कंपनी का सेल्स चलो लगातार बढ़ रही है, यहाँ पर भी देख सकते हो लगातार बढ़ रही है, कभी-कभी थोड़ा सा फ्लैक्चुएशंस है, लेकिन अगर आप पाँच साल के रिकॉर्ड देखोगे तो लगभग दो तीन गुना के आसपास आपका ये अपना रेवेन्यू कर चुकी है। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पर ये आ जाती है कि रेवेन्यू के साथ अपने एक्सपेंस भी लगातार ये बढ़ा रही है। अगर ये रेवेन्यू बढ़ाते हुए एक्सपेंस को थोड़ा सा घटा देती है तो इनका नेट प्रॉफिट बढ़ जाएगी। एक्चुअली नेट प्रॉफिट कुछ हद तक बढ़ी है, लेकिन और ज़्यादा इनको इंप्रूवमेंट लाना पड़ेगा और इस कारण से अगर नेट प्रॉफिट बढ़ जाता है तो यहाँ पर इनको ये एडजस्टेड अर्निंग पर शेयर जो है ना ये भी बढ़ जाएगा, जिस कारण से कंपनी का पी रेशियो सुधर जाएगा, पीबी रेशियो सुधर जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्टर्स था। ऑल टुगेदर देखा जाए तो कंपनी में कुछ खास प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन फिर भी पिनी स्टॉक्स है। अगर आप इसमें इन्वेस्टमेंट करके चलना चाहते हो तो थोड़ा सा आप रिस्क एस्टिमेटेड कर सकते हो, लेकिन ये कंपनी बढ़िया है, लॉन्ग टर्म एक बेहतर रिटर्न आपको दिला सकता है। आज भी नो डेट आपको पता है कि ये स्टॉक्स ऑलरेडी बहुत अच्छी रिटर्न आपको दे सकती है आने वाला वक्त में भी, कि बहुत सारा प्रोजेक्ट के ऊपर काम करने वाली है कंपनी। तो अगर एक लॉन्ग टर्म विजन है, कुछ महीनों या कुछ सालों का है, तो कुछ क्वांटिटी के साथ आप स्टार्ट कर सकते हैं। हाँ, एवरेजिंग जरूर करना, एवरेजिंग आपका स्टॉक में आपको एक बेहतरीन रिटर्न दे सकता है। दोस्तों बहुत सारा ऐसे इन्वेस्टर्स हैं जो एक ही बार में सारी के सारी स्टॉक्स उन्होंने बाई कर लेते हैं, ऐसा नहीं करना। एवरेजिंग एक बहुत अच्छा कंसेप्ट होती है। बाई the way अगर हमें लग रहा है कोई स्टॉक बेहतर है तो हम क्या करेंगे, 50 से 60% स्टॉक बाई करेंगे, बाकी का फंड थोड़ा सा रखे रहेंगे। बाई the way हम मार्केट को बिल्कुल प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हैं, हो सकता है मार्केट में गिरावट भी आ सकती है।
तो जब गिरावट आती है तो उस समय आपके पास एवरेज करने का फंड होना चाहिए। अगर आपके पास एवरेज करने का फंड वहाँ होता है तो यहाँ पर आपको इस स्टॉक से जल्दी से निकलने में आपको मदद करता है। दोस्तों इस स्टॉक के बारे में और भी डिटेल चाहिए तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह लेना। दोस्तों इस वीडियो के अंदर बहुत सारा चीजें आपने सीखे होंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, लाइक जरूर करना दोस्तों, क्योंकि यही हम साइलो को मोटिवेशन होता है। जय हिंद दोस्तों, फिर से मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर।